नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही tasty, एकदम क्रिस्पी करारे शक्करपारे। ये शक्करपारे हम गेहूँ के आटे से बनाएँगे, खाने में बहुत ही ज़्यादा ये tasty लगते हैं और इनको बनाना तो है बहुत ही आसान। कुछ छोटी छोटी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है और आप ये बहुत ही मज़ेदार से शक्करपारे अपने घर पे बना सकते हैं। तो रेसिपी शुरू करें उससे पहले अगर आप सभी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपको ये वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगे तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। तो आइए फिर शक्करपारे बनाना शुरू कर लेते हैं। शक्करपारे बनाने के लिए सबसे पहले हमें शुगर सिरप तैयार करना है। इसके लिए हमने डेढ़ गिलास पानी लिया है। ये हमारा बिल्कुल नॉर्मल रूम टेम्परेचर का पानी है। आप चाहें तो थोड़ा गुनगुना पानी भी ले सकते हैं। इसमें हमने आधी कटोरी चीनी डाल दी है और आधी कटोरी हम ये गुड़ का पाउडर डालेंगे। आप इनको पूरे गुड़ या चीनी में भी बना सकते हैं। अगर आप इसको बहुत ज़्यादा हेल्दी रखना चाहते हैं तो आप इसको गुड़ में बना लें। और अब इस तरह से हम इसको मिक्स कर लेंगे जिससे ये चीनी और गुड़ पानी के साथ अच्छे से घुल जाए। जब तक हमारी चीनी और गुड़ घुलेगा तब तक हम बाकी तैयारी कर लेते हैं। तो हमने दो कटोरी गेहूँ का आटा लिया है और अब हमारे शक्करपारे एकदम क्रिस्पी करारे और खस्ता बने, इसके लिए हमने इसमें आधी कटोरी घी डाल दिया है। आप चाहें तो तेल भी डाल सकते हैं, लेकिन घी से ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं। घी डालने के बाद आप इसको अच्छे से हाथ की सहायता से मिक्स कर लें, जिससे आटे के हर एक कण में घी बहुत ही अच्छे से लग जाए। इससे जो आपके शक्करपारे बनेंगे वो एकदम खस्ता करारे बनेंगे। और अब फ्लेवर के लिए हम इसमें डाल रहे हैं ये सौंफ। आप चाहें तो इसमें इलायची का पाउडर भी डाल सकते हैं या फिर थोड़े से तिल भी डाल सकते हैं। सौंफ बहुत ही अच्छी लगती है शक्करपारे में। आपकी मर्ज़ी है, आप जैसा चाहें इसको फ्लेवर दे सकते हैं। मोयन को मिक्स करने के बाद एक बार आप इस तरह से लड्डू बना के देखें। अगर आपके हाथ से जो मुट्ठी नहीं बन रही है तो मतलब मोयन इसमें परफेक्ट नहीं है। आप इसमें एक दो चम्मच घी और डाल लें। देखिए अभी हमारा आटा बिखर रहा है तो हम इसमें एक चम्मच घी और डालेंगे और इसको दोबारा से मिक्स करेंगे। खस्ता शक्करपारे बनाने के लिए मोयन बहुत ही ज़रूरी है डालना, क्योंकि हम इसमें कोई बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा नहीं डालेंगे।
इधर हमारी जो चीनी और गुड़ है वो भी मिक्स हो गए हैं। कुछ दाने इसमें चीनी के बचे हुए हैं, उनको हमें नहीं पिघलाना है क्योंकि ये जो शक्कर पारे में देखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं और खाने में भी tasty लगते हैं। आप चाहें तो इसको पूरा मेल्ट कर सकते हैं। और अब थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हमें मीडियम सख्त आटा लगा के तैयार करना है, ना तो बहुत ज़्यादा सख्त, ना बहुत ज़्यादा नरम। पानी थोड़ा थोड़ा ही डालें, एक बार में ज़्यादा पानी ना डालें। ये शक्कर पारे आप एक बार बना के आराम से आठ दस दिन के लिए रख सकते हैं। कहीं सफ़र पे जाना हो या फिर कुछ हेल्दी खाने का मन करे तो आप इनको बना के खा सकते हैं। घर पे उपलब्ध सामान में ही ये बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। आप देख सकते हैं हमने बिल्कुल थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आटा लगाया है, बिल्कुल एक साथ ज़्यादा पानी हमने नहीं डाला है। अगर आपको पानी कम पड़े तो आप एक दो चम्मच पानी एक्स्ट्रा भी ले सकते हैं। हमने डेढ़ गिलास पानी लिया था और दो कटोरी आटे के लिए एकदम ये परफेक्ट है। इस टाइम पे आप इसमें मीठा भी चेक कर सकते हैं। अगर आपको कम लगे तो एक दो चम्मच चीनी या फिर गुड़ आप इसमें और भी डाल सकते हैं। और इस आटे को बहुत ज़्यादा चिकना करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आटा हमारा गुथ गया है। अब इसको हम सेट करने के लिए रखेंगे। कम से कम पंद्रह बीस मिनट के लिए आप इसको ज़रूर रखें, जिससे आटा बहुत ही अच्छे से फूल जाएगा और हमारे एकदम बढ़िया वाले शक्करपारे बनेंगे, एकदम लेयर वाले।
आटा हमारा फूल के तैयार हो गया है। हमने इसको टोटल 20 मिनट के लिए रेस्ट पे रखा था। अब हाथ को हम थोड़ा सा चिकना करके इस तरह से आटे को तीन चार पार्ट में डिवाइड कर लेंगे, क्योंकि हमें इसको बेल के इसके शक्कर पारे काटने हैं। आप चाहें तो छोटी छोटी लोइयाँ बना के भी इसको बेल सकते हैं। बाकी जो हमारी बच गए हैं, उनको हम इस तरह से कपड़े से ढक देंगे, नहीं तो इसके ऊपर बहुत जल्दी पपड़ी आ जाती है और फिर हमारे शक्कर पारे खस्ता नहीं बनते। इस तरह से किसी भी चॉपिंग बोर्ड पे, चकले पे, जैसे मर्ज़ी आप इसको बेल लें। शक्कर पारे आप बहुत ज़्यादा बारीक, सॉरी, पतले बिल्कुल ना करें, इसको मीडियम ही रखें। अगर ये बहुत ज़्यादा पतले हो गए तो खाने में tasty नहीं लगेंगे। और यहाँ पे आपको इसको कोई शेप देने की ज़रूरत नहीं है, आप जैसे मर्ज़ी चाहे इसको बेल सकते हैं, क्योंकि अभी हमें इसे काटना है। चारों तरफ़ से एकदम बराबर हम इसे बेलेंगे ताकि ये बीच में से या साइड में से कहीं से भी ज़्यादा मोटा ना रहे। हमारा एकदम परफेक्ट आटा लग के तैयार हुआ है। अब एक चाकू या कटर किसी की भी सहायता से आप इस तरह से इसके पीस कर लें। पहले हम साइड से इसके ये एजेस निकाल देते हैं ताकि एक ही शेप के हमारे सारे शक्कर पारे बने। शेप आप अपनी मनपसंद चौकोर या कोई भी इसमें दे सकते हैं। और इस तरह से सारे शक्करपारे आप काट के किसी बर्तन में रख लें और ऊपर से इस पर कपड़ा ढकते जाएँ। इसे बनाने में बहुत ही आसानी होगी। देखिए कितने अच्छे शेप में हमारे शक्करपारे निकल रहे हैं। बिल्कुल भी देखिए बोर्ड पे चिपक भी नहीं रहे हैं। इधर हमारा तेल भी गर्म हो गया है। तेल बहुत ज़्यादा गर्म हमें नहीं लेना है। तेल को एक बार गर्म करने के बाद हम थोड़ी देर के लिए गैस का फ्लेम लो पे कर देंगे। इस तरह से आप थोड़ा सा आटा डाल के भी चेक कर सकते हैं। बस इतना ही गर्म तेल हमें चाहिए। अगर बहुत ज़्यादा गर्म तेल में हमने शक्करपारे डाल दिए तो ये बाहर से तो जल जाएँगे और अंदर से बिल्कुल कच्चे रह जाएँगे। इनको परफेक्ट सेकने के लिए आपको तेल के टेम्परेचर का बिल्कुल ध्यान रखना है। तेल हमारा बिल्कुल सही गर्म है। अब इसमें हम अपने शक्करपारे डालेंगे।
एक बार में जितने आपकी कढ़ाई में आ जाएं उतने शक्करपारे डाल के आप फ्राई कर लें। आप देख सकते हैं इसमें धीरे धीरे बबल्स आ रहे हैं, एकदम से शक्करपारे तैर के ऊपर नहीं आ रहे। अगर शक्करपारा एकदम से तैर के ऊपर आ जाएगा तो मतलब तेल बहुत ज़्यादा गर्म है, आप उस टाइम पे गैस का फ्लेम थोड़ा सा कम पे कर लें। को धीरे धीरे जब ये सिक के ऊपर आएंगे तो ये अंदर तक सिकेंगे, एकदम क्रिस्पी करारे और खस्ता बनेंगे। एक बार में आपको इसको बहुत ज़्यादा डाल के भी फ्राई नहीं करना है, नहीं तो आधे शक्करपारे हमारे ज़्यादा सिक जाएंगे और आधे कच्चे रह जाएंगे। तो जितने आपके तेल में आए कढ़ाई में उतने ही शक्करपारे आप एक बार में डालें। और ध्यान रखें ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हैं, इसलिए आप कलछी लगाते वक्त भी ध्यान रखें, धीरे धीरे आप इनको पलटें। दोनों तरफ से ब्राउन कलर आने तक हमें शक्करपारे को फ्राई करना है। जैसे जैसे शक्करपारे सिकते जाएंगे तेल में से सारे झाग ख़त्म हो जाएंगे। और कलर भी देखिए कितना अच्छा आ गया है इसका। हमने ये शक्करपारे गेहूं के आटे से बनाए हैं, आप इनको मैदा से भी बना सकते हैं। एक बैच हमारा फ्राई हो गया है, बस इतना ही आप इसको फ्राई करें, बहुत ज़्यादा ब्राउन कलर भी आप इसका नहीं करें। अभी आपको लग रहा है कि आपके शक्करपारे सॉफ्ट हैं, लेकिन आप इसको ठंडा होने दीजिए। जैसे जैसे ये ठंडे होते जाएंगे वैसे वैसे ये खस्ता और करारे होते जाएंगे। और आप इसमें देखिए ये चीनी के दाने अलग-अलग दिखाई दे रहे हैं, कितने सुंदर लग रहे हैं देखने में। इसलिए हमने पूरी चीनी को नहीं पिघलाया था। कैसे चमक रहे हैं मोती की तरह से ये दाने। बिल्कुल इसी तरीके से आपको अपने सारे शक्करपारे जो बचे हुए हैं उनको भी फ्राई करना है। एक बार बना के आप इनको आठ दस दिन तक आराम से खा सकते हैं, इनका ख़राब होने का कोई डर नहीं रहता। ये बहुत ही tasty भी लगते हैं, साथ ही साथ हेल्दी भी हैं। तो कैसी लगी आपको आज की हमारी ये शक्करपारे की रेसिपी, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें। चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। बहुत जल्द मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय। खुश रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें।